Hello everyone, welcome to Beginners Bank M C Q series for the exam of U P S C E P F O की क्लासेस हम रेगुलर अपने चैनल पर चला रहे हैं। और मैंने आपको स्टार्टिंग की क्लास वन में ही बता दिया था कि ये जो एमसीक्यू सीरीज़ है ये हम अलग अलग टॉपिक पे लाएंगे, यानी अलग अलग सब्जेक्ट पे आपको एक एक क्लास मिलती रहेगी for the exam of U P S C E P F O, E O A O and A P F C also. तो जिसमें हमने क्लास फर्स्ट में टेन क्वेश्चंस देखे थे मॉडर्न हिस्ट्री के, क्लास टू में हमने टेन क्वेश्चंस देखे थे अकाउंटिंग के, और I hope कि आपको बहुत अच्छा लगा है, आपके कमेंट्स बता रहे हैं कि आपको अच्छा लगा। तो उसी तरह क्लास थर्ड में हम जनरल science के कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं, क्योंकि आपने अगर सिलेबस देखा है UPSC EPFO का तो उसमें general science पे एक टॉपिक है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रीवियस ईयर एग्जाम में देखा गया है कि इसके दस से बारह क्वेश्चन भी कभी कभी बन जाते हैं, तो ऐसे में इसको भी तैयार करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आज भी मैंने दस क्वेश्चन रखे हैं और दस क्वेश्चन के साथ मैं कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी आपको बताती हूँ, I hope कि आप उसे भी ध्यान देते हैं, उसे नोट कर लेते हैं। तो ये टाइम चल रहा है आपको अपने आप को टेस्ट करने का, तो कमेंट में आपको मुझे ज़रूर बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, जैसे मैंने बताया कि सारे आपको हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे, सिर्फ अकाउंटिंग इंडस्ट्री रिलेशन ये आपको केवल इंग्लिश में मिलेगा क्योंकि वो हमने इंग्लिश में ही तैयार किया है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। Blood pressure may be increased by the excessive secretion of, यानी जो ब्लड प्रेशर हमारा बढ़ता है वो किस के ज़्यादा स्राव से बढ़ता है, अत्यधिक स्राव से रक्तचाप बढ़ सकता है, किसके, मतलब कौन सी चीज़ हमारे शरीर में ज़्यादा स्रावित होगी, ज़्यादा एक्सेसिव इंक्रीज होगी जिससे कि ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा। क्या वो थायरॉक्सिन के ज़्यादा स्रावण से होगी, टेस्टोस्टेरोन के कारण होगी, एस्ट्राडियोल के कारण होगी या स्ट्रॉल के कारण होगी? तो आपको अपना उत्तर कमेंट में लिखना है और मुझे बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। देखिए जो ब्लड प्रेशर होता है वो हमारे बॉडी में इंक्रीज होता है थायरॉक्सिन के बढ़ने के कारण। हमारे शरीर में कई प्रकार के सिक्रेशंस होते हैं, यानी कई प्रकार के स्रावण होते हैं जिससे हमारे शरीर की कई चीज़ें चलती हैं। उसी में से एक हार्मोन है थायरॉक्सिन। इस ये जब ज़्यादा मात्रा में स्रावित होने लगता है तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। ब्लड प्रेशर का मतलब कुछ नहीं होता, ब्लड प्रेशर का मतलब होता है जैसे जो ब्लड है आपका, जो आपकी आर्टरीज में बह रहा है, वो ब्लड में बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है। आप जैसा कि जानते होंगे कि जो हार्ट होता है वो हार्ट ब्लड को पंप करके आपके शरीर में यानी सारे अंगों तक पहुंचाने का काम करता है। वो आपके जो शुद्ध रक्त है उसको आपके शरीर में पहुंचाता है और जो अशुद्ध रक्त है उसे प्योर करने का काम करता है। ये काम होता है हार्ट का। तो जब हार्ट को आपके शरीर में ब्लड पहुंचाने के लिए ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़े, अधिक प्रेशर लगाना पड़े, तो उस पोजीशन को ही हम ब्लड प्रेशर बोलते हैं। और ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब हमारे बॉडी में थायरॉक्सिन का स्रावण ज़्यादा होने लगता है, यानी थायरॉक्सिन एक्सेसिव अमाउंट में सीक्रिएट होने लगता है। तो I hope कि आप अच्छे से समझ गए कि ब्लड प्रेशर क्या होता है। और इसीलिए कहा जाता है कि अगर ब्लड प्रेशर की आपको प्रॉब्लम हो रही है तो फ्यूचर में आपको हार्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है, क्योंकि हार्ट और ब्लड प्रेशर एक तरह से एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं। ब्लड प्रेशर वैसे कोई बीमारी है ही नहीं, ब्लड प्रेशर एक साइन है कि हार्ट में आगे चल के कोई समस्या आएगी, क्योंकि आपकी बॉडी में कुछ प्रॉब्लम हो रही है जिसके कारण जो नॉर्मली ब्लड आपके शरीर में फ्लो हो रहा था वो नॉर्मली फ्लो नहीं हो रहा, बल्कि उसे प्रेशर लगाना पड़ रहा है। किसे प्रेशर लगाना पड़ रहा है? हार्ट को आपके शरीर में ब्लड पहुंचाने के लिए प्रेशर लगाना पड़ रहा है। इसीलिए ब्लड प्रेशर पहले आता है एक सिम्टम के तौर पर, बाद में वो हार्ट में आपकी प्रॉब्लम का कारण बन जाता है, चाहे वो कुछ भी प्रॉब्लम हो, हार्ट में ब्लॉकेज हो, हार्ट अटैक हो या समथिंग कोई भी हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम। इसीलिए डॉक्टर्स जानते हैं कि ब्लड प्रेशर कोई बीमारी नहीं, एक सिम्टम है जो बताता है कि आगे क्या होने वाला है। हालांकि ये बात वो स्पष्ट नहीं करते, क्योंकि आप वो जानते हैं कि मरीज डर जाएगा और दूसरा ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ चलाते रहते हैं। चलिए ये बात तो हो गई ब्लड प्रेशर के बारे में। अब मैं आपको एक बात और बता दूं, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्लड प्रेशर को किससे नापा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कि ब्लड प्रेशर को नापने का जो एक यंत्र है, एक सिस्टम है, उसे बोलते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। स्फिग्मोमैनोमीटर। ये क्वेश्चन ध्यान रखना है क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। मैं जितने भी एक्स्ट्रा पॉइंट बताती हूँ इस, इस पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। अब ये जो थायरॉक्सिन हार्मोन है ये कहाँ से स्रावण होता है? ये स्रावण होता है थायराइड ग्लैंड से। थायराइड ग्लैंड जो आपके गले में होती है, गले के बीच के एरिया में आप देखते होंगे ना कि जब थायराइड बढ़ जाता है, वही होती है थायराइड ग्लैंड, जो कि थायरॉक्सिन हार्मोन को स्रावित करती है और जिसके अधिक स्रावण से ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। तो ये हो गई इसके बाद। और थायराइड ग्लैंड में अगर थायराइड ग्लैंड में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, थायरॉक्सिन का जो स्रावण अधिक बढ़ जाता है तो ब्लड प्रेशर की तो समस्या होती है, लेकिन इस थायराइड ग्लैंड को ठीक करने के लिए आप किस चीज़ का सेवन करते हैं? तो थायराइड ग्लैंड को ठीक रखने के लिए आपको ज़्यादा मात्रा में आयोडीन का सेवन करना चाहिए। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो गले से रिलेटेड एक और प्रॉब्लम आपको हो जाएगी, इस प्रॉब्लम का नाम होता है गॉइटर। गॉइटर मतलब घेंगा रोग। ग्वाइटर की बीमारी हो जाएगी, घेंगा रोग, जो कि आयोडीन की कमी से होगी, जिसमें आपने देखा होगा कभी इमेजेस में कि जो गला होता है वो काफ़ी सूज जाता है, काफ़ी बाहर की ओर निकल आता है। तो I hope कि एक क्वेश्चन से मैंने आपको कई प्रकार की चीज़ें बताई हैं और सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मैं एक बार इसका क्वेश्चन ठीक से लगा देती हूँ। Blood pressure may be increased by the excessive secretion of thyroxine. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When a particle and an anti particle come in contact with each other they, जब एक पार्टिकल और एक एंटी पार्टिकल एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो क्या होता है? रिपेलेंट ईच अदर, एक दूसरे को पीछे हटाते हैं। एनिहिलेट ईच अदर, एक दूसरे का सर्वनाश कर देते हैं। गो अनडिस्टर्ब, बेसुध हो जाते हैं, या फिर spin about a common axis पर एक समान अक्ष पर स्पिन करते हैं। देखिए होता क्या है कि आपने अगर थोड़ी सी फिजिक्स पढ़ी होगी तो आपने देखा होगा कि जब प्लस एंड माइनस संपर्क में आते हैं तो एक प्रकार का फ्यूज़न होता है, जिसके कारण बहुत बहुत ज़्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है, ऊर्जा रिलीज होती है। और जब ज़्यादा ऊर्जा रिलीज होती है तो इसका मतलब वो एक दूसरे को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। जैसे कि आपने ज्वालामुखी में देखा होगा ना कि जब ज्वालामुखी कैसे फटता है, जब ज़्यादा उसके अंदर एक्सेसिव एनर्जी हो जाती है, जब वो एनर्जी बाहर आती है तो ज्वालामुखी बाहर आ जाता है, तो उससे क्या होता है कि एक विस्फोट टाइप का आपको दिखता है। तो उसमें भी यही होता है कि एक पार्टिकल एक एंटी पार्टिकल आपस में कनेक्ट करते हैं। तो जब भी एक पार्टिकल एक एंटी पार्टिकल आपस में कनेक्ट करेंगे तो वो एक दूसरे को खत्म कर देंगे, यानी एक दूसरे का सर्वनाश कर देंगे और एनर्जी काफ़ी मात्रा में रिलीज करेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एनहिलेट ईच अदर, एक दूसरे का सर्वनाश करते हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। The mixing of algae and fungi produce lichen. शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिसे कहते हैं। तो शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है, ये तो क्वेश्चन नहीं बता दिया, बट इसको कहते क्या है? इसको कहते हैं म्यूचुअलिज्म। अब ये म्यूचुअलिज्म क्या होता है? देखिए, जब दो प्रकार के प्राणी एक दूसरे को किसी भी प्रकार से सहायता कर रहे हो, हेल्प कर रहे हो, तो उस प्रोसेस को हम बायोलॉजी के लैंग्वेज में म्यूचुअलिज्म बोलते हैं। जैसे कि जो एल्गी होता है, एल्गी क्लोरोफिल का निर्माण करता है, क्लोरोफिल जिसके थ्रू वो भोजन बना सकते हैं। एल्गी क्लोरोफिल का निर्माण करता है और ये क्लोरोफिल ये फंजाई को देता है। इसी प्रकार फंजाई वाटर और कुछ इंपॉर्टेंट एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स या मिनरल्स इसको एल्गी को देता है। इस प्रकार एक दूसरे की ये हेल्प कर रहे हैं जीवन जीने के लिए। तो इस प्रोसेस को बायोलॉजी में म्यूचुअलिज्म बोलते हैं, एक दूसरे की हेल्प करने को म्यूचुअलिज्म बोलते हैं। I hope कि आप ये क्वेश्चन समझ गए हैं। अब इसमें एक बात और समझिएगा, इसका आंसर ध्यान रखिएगा, म्यूचुअलिज्म। एल्गी एल्गी की जो स्टडी की जाती है उसे बोला जाता है फाइकोलॉजी, और फंजाई की जो स्टडी की जाती है उसे बोला जाता है माइकोलॉजी। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको इस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। इसके साथ पैरासाइट पैरासिटिज्म ऐसा होता है कि जिसमें एक प्राणी दूसरे प्राणी के ऊपर निर्भर होता है। जैसे कि एक प्राणी, जैसे आप देखते हैं ना मच्छर जो होते हैं वो हम लोगों का खून चूसते हैं, यानी वो हम लोगों पर निर्भर हैं, मनुष्य पर निर्भर हैं। उसी प्रकार जब एक प्राणी दूसरे प्राणी पर जीवन जीने के लिए निर्भर होता है तो उस सिचुएशन को पैरासिटिज्म बोलते हैं। तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जो इन्फॉर्मेशन है वो अच्छे से ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, which of the following gas is used in the cigarette lighter. अब ये बात ध्यान रखिएगा कि मैं ये क्वेश्चन अपनी तरफ से नहीं लाई हूँ, ये क्वेश्चन सारे प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन हैं और मोस्टली जो science के क्वेश्चन होते हैं वो ऐसे ही पूछे जाते हैं, चाहे आप कोई भी एग्जाम उठा के देख लीजिए जिसमें general science के क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग सिगरेट लाइटर में किया जाता है। सिगरेट लाइटर, जो सिगरेट जलाने के लिए जो लाइटर का प्रयोग करते हैं ना, उसमें किस गैस का प्रयोग किया जाता है? सिगरेट लाइटर में जिस गैस का उपयोग किया जाता है वो वही गैस होती है जिसका प्रयोग एल पी जी गैस में किया जाता है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगी, अगर आपको पता है तो आपको कमेंट में बताना है कि एल पी जी का फुल फॉर्म क्या है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि एल पी जी का फुल फॉर्म क्या है। सिगरेट लाइटर में जो गैस यूज होती है वही गैस एल पी जी में भी यूज होती है और उस गैस का नाम है ब्यूटेन। ब्यूटेन। अब एक बात यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो एल पी जी गैस होती है वो अगर कभी कभी रिसीव होने लगे, यानी किसी भी तरह से वो बाहर आने लगे तो एक स्मेल देती है, जिससे कि पता चल जाता है कि एल पी जी रिसीव हो रहा है। लेकिन सिगरेट लाइटर जो होता है वो तो ऐसे ही रखा रहता है, ऐसे खुला पड़ा रहता है, उसमें किसी भी प्रकार की स्मेल नहीं आती। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एल पी जी में एक मटेरियल डाला जाता है, जिस मटेरियल का नाम एग्जाम में पूछा जाता है, जिस मटेरियल का नाम है एथिल मरकैप्टाइल।
ये क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान रखना है और आपको मेरा जो पूछा हुआ क्वेश्चन है उसका भी उत्तर कमेंट में देना है कि एल पी जी का फुल फॉर्म क्या है, यानी एल पी जी का जो शॉर्ट फॉर्म एल पी जी बोलते हैं, बट लॉन्ग फॉर्म में एल पी जी का जो पूरी, जैसे जी से तो गैस होती है आपको पता ही होगा, बट एल पी से क्या बोलते हैं ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए next question, which of the following disease is caused due to the deficiency of protein, यानी प्रोटीन की कमी के कारण निम्न में से कौन सा रोग होता है। देखिए जब शरीर में प्रोटीन की कमी होती है तो सबसे बड़ी बात तो सेल का निर्माण नहीं होता। दूसरी बात, जो आपके सेल्स हैं यानी जो आपके मसल्स हैं, टिश्यूज़ हैं, वो अगर ब्रेक हो गए हैं तो वो दोबारा से जुड़ेंगे नहीं। सेल्स और जो टिश्यूज़ हैं आपके वो यदि ब्रेक हो जाएंगे तो वो रिपेयर नहीं होंगे, नो रिपेयर। ये कब होता है? जब शरीर में प्रोटीन की कमी हो जाती है। तो प्रोटीन की कमी से ये चीज़ें होती हैं। और प्रोटीन की कमी से रोग कौन सा होता है? प्रोटीन की कमी से रोग होता है क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर ये एक प्रकार की प्रोटीन की कमी के कारण ही होता है, जिसमें जो शरीर होता है वो तो थोड़ा सा दुबला दुबला सा हो जाता है, बट जो पेट होता है वो काफ़ी बाहर की ओर निकल आता है। इस डिजीज़ को ही बोलते हैं क्वाशियोरकर, जो कि प्रोटीन की कमी से होता है। आर्थराइटिस आप जानते ही हैं, जो गठिया रोग होता है, जो जोड़ों में दर्द होता है, जो कि शरीर में एक प्रकार के कैल्शियम की कमी के कारण होता है। गॉइटर मैंने आपको बता दिया था, गॉइटर गंडमाला या जिसे घेंगा रोग बोल लीजिए, जो आयोडीन की कमी से होता है। अगर शरीर में थायराइड ग्लैंड से जो थायरॉक्सिन हार्मोन है वो यदि बिगड़ जाए और आपके शरीर में आयोडीन की कमी हो जाए तब गॉइटर होता है, गंडमाला या जिसे कि घेंगा रोग बोलते हैं। और नाइट ब्लाइंडनेस रतौंधी, जिसमें रात में दिखाई नहीं देता, जो कि विटामिन ए की कमी से होता है। तो I hope कि ये सारे के सारे पॉइंट्स आप अच्छे से समझ गए हैं और आपके पांच क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गए। अभी तक आपको वीडियो यदि अच्छा लगा, क्योंकि मैं सिर्फ इन्हीं क्वेश्चन को नहीं बताती जो मैंने लिखे हुए हैं, इसके अलावा एक्स्ट्रा पॉइंट भी बताती हूँ। तो अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है और साथ ही साथ मैं जो भी बता रही हूँ वो आपको पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Plaster of Paris is a product of, plaster of Paris इसका एक उत्पाद है, किसका? मैग्नीशियम का, एल्यूमिनियम का, कैल्शियम का या फिर सोडियम का। देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, जो आप पी ओ पी सुनते हैं ना, जो आपके घर में लगती होगी, आपने सुना होगा P O P, white white colour की जो होती है, वो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और ये किसका बनता है? ये बनता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, यानी C A S O four half H two O. तो आप कैल्शियम यहाँ पे देख पा रहे हैं, सी ए मतलब कैल्शियम। तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका उत्पाद है? ये उत्पाद है कैल्शियम का। सोडियम जो होता है वो आपके नमक में होता है, जिसका कि फॉर्मूला होता है एन ए सी एल यानी सोडियम क्लोराइड। जो एल्यूमिनियम होता है ये आपके अर्थ के क्रस्ट में होता है, यानी पृथ्वी का जो क्रस्ट होता है ना बीच में, अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी है तो अर्थ क्रस्ट तो I hope कि आप जानते होंगे, तो अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम पाया जाता है। अब आप बताइए कि मैग्नीशियम किस चीज़ में ज़्यादा पाया जाता है। मैंने आपको तीन चीज़ें बता दी, कैल्शियम प्लास्टर ऑफ पेरिस में पाया जाता है जिसे कि कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बोलते हैं, सोडियम नमक में पाया जाता है और एल्यूमिनियम अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है। अब बताना है आपको कि मैग्नीशियम किस में पाया जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Which enzyme digest protein in stomach? Protein का डाइजेस्ट तो पूछा है कि प्रोटीन पचता है, बट कहाँ पर? स्टोमच में पचता है, किस एंजाइम के कारण? कौन सा एंजाइम पेट में प्रोटीन को पचाता है? Pepsin, trypsin, salivary amylase, pancreatic canal. देखिए अब पैनक्रियाटिक कैनाल तो एक आहार नाल हो गई, बॉडी के पार्ट्स की बात हो गई, तो वो तो हो ही नहीं सकता क्योंकि हमें एंजाइम पूछा गया ना कि कोई बॉडी का पार्ट्स। तो जो पेट में प्रोटीन है वो पचता है पेप्सिन के कारण। आपको एक बात ध्यान रखनी है, दो प्रकार के एंजाइम होते हैं जो प्रोटीन को पचाते हैं, एक तो ये पेप्सिन हो गया और एक होता है रेनिन। ये भी कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है। पेप्सिन और रेनिन ये दो एंजाइम हैं जो कि पेट में प्रोटीन को पचाने का काम करते हैं। तो ये दोनों प्रोटीन के नाम, सॉरी ये दोनों एंजाइम के नाम आपको ध्यान रखने हैं। चलिए next question, vitamin C helps in the absorption of which of the following mineral. Vitamin C निम्नलिखित में से किस खनिज के अवशोषण में मदद करता है? यानी हमारे शरीर में यदि विटामिन सी है तो कौन सा जो खनिज है वो हमारे शरीर में अधिक मात्रा में एब्जॉर्ब हो जाएगा और हमारे शरीर को पोषण देगा। क्या वो आयोडीन है, क्या वो कैल्शियम है, क्या वो आयरन है, या फिर वो फॉस्फोरस है? तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, अगर विटामिन सी ज़्यादा आपके शरीर में है तो जितना भी आप आयरन खाएंगे वो आपके शरीर में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और आपके शरीर में अच्छे से लगेगा आयरन। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसीलिए कहते हैं कि आयरन के साथ साथ नींबू भी ज़रूर खाना चाहिए, हरी सब्जियों के साथ नींबू का भी सेवन करना चाहिए, क्योंकि हरी सब्जियां आपको आयरन देंगी और नींबू आपको विटामिन सी देगा। नींबू जो होता है उसी में सबसे ज़्यादा जो होता है विटामिन सी होता है। वैसे आंवले में भी सबसे ज़्यादा होता है, बट नींबू में भी होता है। हर, हर खट्टी चीज़ में विटामिन सी होता है। और विटामिन सी यदि शरीर में है तो आयरन जो भी आप ले रहे हैं, किसी भी सोर्स से आयरन ले रहे हैं, वो आपके शरीर में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है। कैल्शियम मैंने आपको बता दिया, कैल्शियम जो होता है वो हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कैल्शियम की कमी से आपको अर्थराइटिस जैसी समस्या हो जाती है। आयोडीन मैंने बता दिया कि आयोडीन की कमी से आपको गॉइटर रोग यानी कि घेंगा रोग हो जाता है। और फास्फोरस की कमी से आपके शरीर में जो स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो होने लगते हैं। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन पे हम आ गए हैं और आपको बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए। Sounds can not travel through, ध्वनि किसके माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती? Gas, vacuum, liquid, metal. देखिए जब साउंड एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है तो उसे किसी न किसी माध्यम की ज़रूरत पड़ती है, किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है जिसके थ्रू वो यात्रा कर सकती है। अब वो माध्यम कुछ भी हो सकता है, चाहे वो गैस हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो मेटल हो। सिर्फ वैक्यूम यानी निर्वात एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर हवा नहीं होती, वो स्थिति निर्वात होती है, वहाँ पर साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता। इसीलिए जो स्पेस में एक दूसरे की आवाज़ें सुनाई नहीं देती, क्योंकि वहाँ पर वैक्यूम होता है, वहाँ पर निर्वात होता है, और वहाँ पर जब साउंड ट्रैवल ही नहीं कर सकती तो एक दूसरे से जो भी बोलेंगे वो कैसे ही समझ में आएगा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और साउंड सबसे ज़्यादा किस पे यात्रा कर पाती है, यानी किस मेटल के होने पर हमें अच्छे से साउंड सुनाई देगी, तो वो होता है मेटल। मेटल के होने मेटल के माध्यम से साउंड सबसे ज़्यादा ट्रैवल करती है, जबकि वैक्यूम के होने पर साउंड ट्रैवल नहीं कर पाती। चलिए अब अपने लास्ट क्वेश्चन में आते हैं।
दसवां question, which among the following disease is very rare in women as compare to its occurrence in man. पुरुषों में इसकी घटना की तुलना में महिलाओं में निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी बहुत कम होती है? यानी एक ऐसी बीमारी बतानी है आपको जो महिलाओं में तो कम होती है लेकिन महिलाओं की तुलना में पुरुषों में अधिक होती है। क्या वो मायोपिया है, क्या वो किडनी स्टोन है, क्या वो कलर ब्लाइंडनेस है, या फिर वो ब्रेन ट्यूमर है? अब आप ध्यान दीजिएगा कि मायोपिया नाम की जो बीमारी है वो महिलाओं की तुलना में पुरुषों में अधिक होती है। मायोपिया क्या होता है? मायोपिया होता है जब आपको दूर का नहीं दिखाई देता अच्छे से, बल्कि पास का अच्छे से दिखाई देता है। ऐसी स्थिति में एक चश्मा लगाया जाता है। चश्मे में जिस लेंस का प्रयोग किया जाता है उस लेंस को बोलते हैं कॉनकेव लेंस। एक होते हैं कॉन्वेक्स लेंस जो कि अगर पास का नहीं दिख रहा तब प्रयोग किया जाता है, और एक होता है कॉनकेव लेंस जो कि दूर का जब नहीं हमें स्पष्ट दिखता तब प्रयोग किया जाता है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि मायोपिया डिजीज़ महिलाओं की तुलना में पुरुषों में अधिक होती है और इस डिजीज़ से बचने के लिए जिस लेंस का उपयोग किया जाता है ताकि अच्छे से दूर का भी दिखाई दे, वो लेंस होता है कॉनकेव लेंस। किडनी स्टोन तो आप जानते हैं, किडनी में जो स्टोन हो जाता है और वो स्टोन किससे किसके कारण होता है? वो स्टोन होता है कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण। अगर शरीर में कैल्शियम ऑक्सलेट अधिक मात्रा में इकट्ठा हो जाए, खासतौर पर किडनी में, तो किडनी स्टोन बन जाता है। कलर ब्लाइंडनेस होता है जो बिल्कुल कलर जो होते हैं ढंग से दिखाई नहीं देते, मतलब कलर का जो डिफरेंशिएशन है वो नहीं दिखाई देता, उसे बोलते हैं कलर ब्लाइंडनेस। और ब्रेन ट्यूमर आप जानते हैं जो ब्रेन में ट्यूमर बन जाता है, ट्यूमर मतलब एक प्रकार का कैंसर, यानी जब सेल्स की जो ग्रोथ है वो लगातार बढ़ती रहे। हमारे शरीर में जो सेल्स होते हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन वो एक सीमित मात्रा में ही बढ़ने चाहिए। लेकिन अगर वो अनलिमिटेड बढ़ते चले जाए, सेल्स की ग्रोथ लगातार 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 बढ़ती चली जाए, तब कैंसर एंड ट्यूमर जैसी सिचुएशन आती है। और अगर ब्रेन में हो जाए तो फिर उसे ब्रेन ट्यूमर बोलते हैं। तो I hope कि आपको टेंथ के टेंथ क्वेश्चन समझ में अच्छे से आ गए होंगे और मैंने इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट आपको बताए हैं वो भी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही हुए और आपको आज का वीडियो कैसा लगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसकी जो पीडीएफ है, ये mcq सीरीज़ की जितनी भी पीडीएफ है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैं आपको टेलीग्राम पे हमारे दे रही हूँ, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इनफैक्ट ये पीडीएफ मैंने पहले ही डाल दी हुई है, तो आप जाके उसे अभी भी तुरंत ले सकते हैं। साथ ही अगर आप apfc के लिए कंप्लीट ये पीडीएफ का पैकेज लेना चाहते हैं, फोर नाइन्टी नाइन में आपको मिल जाएगा, जिसमें इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉस की पीडीएफ, सोशल सिक्योरिटी लॉस की पीडीएफ, सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की पीडीएफ, कल्चर हेरिटेज की P D F, globalisation development population and insurance की पीडीएफ मिल जाएंगी। इतनी कंप्लीट पीडीएफ आपको केवल फोर नाइन्टी नाइन में मिल जाएंगी। और यदि आप ईओ ईओ के लिए थ्री नाइन्टी नाइन में पीडीएफ का पैकेज लेना चाहते हैं तो आप इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉस की पीडीएफ, सोशल सिक्योरिटी लॉस की P D F and social security schemes की पीडीएफ ले सकते हैं थ्री नाइन्टी नाइन में। आपको कैसे पेमेंट करना है इसकी पूरी की पूरी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर, हमारा ईमेल आईडी, हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक सब कुछ मिल जाएगा। कैसे पेमेंट करना है सब आपको पता चल जाएगा। और अगर आप ये पीडीएफ परचेज करना चाहें तो आप प्रेफर कीजिएगा कि मुझे ईमेल पर संपर्क करें, मुझे ईमेल कीजिएगा, उस पर संपर्क कीजिएगा ताकि मैं पर्सनली आपकी ये पीडीएफ को प्रोवाइड करा सकूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.